Hello friends, welcome to technical TalkZ. दोस्तों, आज गवर्नमेंट ने जारी किया है कि 15 जुलाई से 18 प्लस लोग जो है वो कोविड वैक्सीन का booster dose यानी कि तीसरा डोज जो है वो ले सकेंगे। दोस्तों, अभी तक आप booster dose ले तो सकते थे, लेकिन उसके लिए आपको पैसे पे करने पड़ते थे। लेकिन आज गवर्नमेंट ने जारी कर दिया है कि 15 जुलाई से booster dose जो है वो आपको बिल्कुल फ्री में दिया जाएगा। तो इस वीडियो में हम ये बात करने वाले हैं कि आप फ्री में booster dose के लिए यानी कि थर्ड डोज के लिए कैसे ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। तो दोस्तों, बता दूं कि booster dose में अप्लाई करने के लिए आपने पहले दो डोज लिए होने ज़रूरी है। तो सबसे पहले आपको अपने मोबाइल, कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में कोई भी ब्राउज़र ओपन कर लेना है। जैसे कि मैंने यहाँ पर क्रोम को ओपन कर लिया और यहाँ पर आपको कोविन की साइट को सर्च कर लेना है। यहाँ पर सबसे पहले ही कोविन की लिंक आपके पास आ जाएगी, जिसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। तो आपके पास कुछ इस तरह का यूज़र इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको रजिस्टर ओब्लिक साइन इन इसके ऊपर क्लिक कर देना है और यहाँ पर से आपको अपना वो वाला मोबाइल नंबर एंटर कर देना है जो कि आपके कोविड अकाउंट के साथ, आपके कोविन अकाउंट के साथ रजिस्टर है। यानी कि आपने जो पहले दो, दो डोज लिए है उसमें आपने जो भी अपना मोबाइल नंबर दिया है वही नंबर आपको यहाँ पर डालना है, क्योंकि वही मोबाइल नंबर जो है वो कोविन के साथ रजिस्टर है। तो यहाँ पर से मैं अपना मोबाइल नंबर एंटर कर लूँगा और यहाँ पर गेट ओटीपी कर देंगे। तो मैं अपना ओटीपी एंटर कर लेता हूँ और यहाँ पर वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक कर लेता हूँ। तो दोस्तों, मैंने जैसे ही वेरीफाई एंड प्रोसीड पर क्लिक किया तो मेरा जो कोविन का अकाउंट है वो मुझे यहाँ पर शो कर दिया गया है। अगर आपने एक ही मोबाइल नंबर पर चार बेनिफिशियरी रजिस्टर करवाए हैं तो उसकी डिटेल्स भी यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी। लेकिन मैंने यहाँ पर एक मोबाइल नंबर पर सिर्फ एक ही नाम रजिस्टर करवाया है तो मुझे एक ही डिटेल्स शो कर रहा है। तो यहाँ पर आपका reference ID, secret code, photo ID, ID number, year of birth वगैरह डिटेल्स आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। और उसके नीचे आपने जो भी वैक्सीन ली है उसकी डिटेल्स आपको शो कर दी जाएगी। डोज वन और डोज टू वो आपने किस डेट पर ली थी, कहाँ पर ली थी, वो भी आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। और कौन सी वैक्सीन आपने ली थी वो भी आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी। तो दोस्तों, यहाँ पर लास्ट में यहाँ पर आपको ऑप्शन दिख रहा है precaution dose. आप precaution dose, third dose या फिर booster dose जो भी बोल लीजिए, ये सभी सेम ही है। तो यहाँ पर आपको ड्यू डेट भी शो कर दी जाएगी। यहाँ पर ये जो ड्यू डेट आपको बताई गई है उसके बाद कभी भी आप जो precaution dose है, booster dose, उसको ले सकते हैं। तो उसको रजिस्टर करने के लिए दोस्तों यहाँ पर आपको शेड्यूल पर क्लिक कर लेना है। आप पिन के ज़रिए सर्च कर सकते हैं अपने नज़दीक के कोविड के वैक्सीनेशन सेंटर को, या फिर आप डिस्ट्रिक्ट वाइज भी सर्च कर सकते हैं। अगर आपको पिन कोड के ज़रिए सर्च करना है तो यहाँ पर आपको आपका जो भी पिन कोड है उसको टाइप कर लेना है।
पिन कोड टाइप करने के बाद यहाँ पर सर्च पर क्लिक कर देंगे और यहाँ पर से आपको आपकी जो डिटेल्स है वो शॉर्ट लिस्ट करनी होगी। अगर आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज सर्च करना है तो यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट पर जाकर आपका स्टेट और डिस्ट्रिक्ट डालना है। उसके बाद आपके डिस्ट्रिक्ट में आपके जो भी नज़दीकी सेंटर्स होंगे वो आपको शो कर दिए जाएंगे। तो हम वापस यहाँ पर पिन पर चलते हैं। यहाँ पर मैंने पिन एंटर कर दिया है और सर्च पर क्लिक कर लेंगे। अब दोस्तों जैसे ही सर्च पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर सबसे पहले तो आपकी जो भी डिटेल्स होगी, आपको कौन सी वैक्सीन लेनी है वो आपको यहाँ पर शो कर दी जाएगी और आपकी एज जो है वो यहाँ पर आपको शो कर दी जाएगी। अगर आप चाहें तो यहाँ पर से एज को यहाँ पर से शॉर्ट कर सकते हैं, फिल्टर जो है वो कर सकते हैं, लेकिन हमें 80 प्लस ही रखना है क्योंकि मैंने जो डिटेल्स की है ऐड वो भी 80 प्लस की है और हमें जो सीखना है वो भी 80 प्लस की वैक्सीनेशन के लिए कैसे हम अप्लाई कर सकते हैं उसी के बारे में हमें सीखना है। और यहाँ पर से आप ये भी फ़िल्टर कर सकते हैं कि आपको पेड वैक्सीन लेनी है या फिर फ्री, तो हमें फ्री लेनी है तो यहाँ पर हमें क्लिक करना है और आपको यहाँ पर से कोई भी डेट सिलेक्ट करनी है जो कि आप जिस डेट पर आप वैक्सीन लेना चाहते हैं। तो दोस्तों 15 जुलाई से जो वैक्सीनेशन है booster dose की वो शुरू होने वाली है, तो आप 15 जुलाई या फिर उसके बाद की कोई भी डेट जो है वो यहाँ पर से सिलेक्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मान लीजिए मैं यहाँ पर से 16 जुलाई जो है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पर अभी आप देख सकते हैं currently there are no centre available for this day, please check again in few hour. तो दोस्तों यहाँ पर हमें कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिया गया है। हमें यहाँ पर इन शॉर्ट ये बताया गया है कि सुबह आठ बजे, दोपहर बारह बजे, दोपहर दोपहर को चार बजे और रात को आठ बजे, यानी कि दोस्तों यहाँ पर ये ऐसे टाइम बताए गए जिस टाइम को यहाँ पर स्लॉट्स जो है वो हमें शो करेंगे। तो अभी मैं जब मैं वीडियो बना रहा हूँ तब तकरीबन दस बजे है, तो अभी ये स्लॉट्स जो है वो नहीं दिखा रहे। लेकिन आप जब इस टाइम में, इसके नज़दीकी टाइम में जब आप ट्राई करेंगे तो यहाँ पर आपको यहाँ पर जो सेंटर्स है वैक्सीनेशन के वो शो कर दिए जाएंगे। दोस्तों सिंपल सी प्रोसेस है। सबसे पहले यहाँ पर से आपको डेट सिलेक्ट करनी है, 16 जुलाई अगर आप सिलेक्ट करते हैं उसके बाद यहाँ पर आपको सेंटर शो कर दिए जाएंगे। जिस सेंटर पर आपको जाना है उसके ऊपर क्लिक करके आपको इस डेट पे कौन से टाइम पर जाना है वो सिलेक्ट करके आप उस डेट का रजिस्ट्रेशन जो है वो कंप्लीट कर देना है। और, और दोस्तों उसके बाद आपने जो डेट सिलेक्ट की है और उसमें आपने जो टाइम स्लॉट सिलेक्ट किया है उस वक्त पर आप आपको अपना जो भी डॉक्यूमेंट आपने इससे पहले दिया था दोनों डोज में वही डॉक्यूमेंट आपको वहाँ पर लेकर जाना है। अगर आपने आधार दिया था तो आधार, अगर आपने पेन दिया था तो पेन लेकर जाना है। और उसके बाद आप वहाँ पर से अपना जो booster dose है वो ले सकेंगे। और अगर आपको अपने booster dose का सर्टिफिकेट डाउनलोड करना है तो वो भी हम जान लेते हैं कि वो आपको कहाँ पर से मिलेगा। तो दोस्तों जिस तरह आप यहाँ पर आप देख सकते हैं सेकंड डोज का सर्टिफिकेट का ऑप्शन आपको यहाँ पर शो कर रहा है। तो जैसे ही आप booster dose ले लेते हैं तो आपको सर्टिफिकेट का ऑप्शन यहाँ पर शो कर दिया जाएगा। आप जैसे ही वैक्सीन ले लेते हैं उसके बाद उसकी डेटा एंट्री जो है वो हेल्थ डिपार्टमेंट जो है वो कर देता है और उसके बाद यहाँ पर से आप इसका सर्टिफिकेट भी डाउनलोड कर सकेंगे। तो दोस्तों उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक ज़रूर से कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा।